फाइनली गेस पोको ने इंडिया पर लॉंच कर दिया है उसका ब्रैन नी स्मार्टफून पोको एक्स्ट्री प्रो और यह जो स्मार्टफून आता है सिग्जी वान टुएंटी एड़ी ओला भेरेंट के साथ 19,000 रुपेस के अंदर और 19,000 रुपेस के अंदर काफी आच्छ लगबख से Mirbelum के तरह से लेडमी नो टेैन प्रो मग लेकर काफी साने आप देखते रहें स्मार्टफून मैं में संजू है अप देख रहे थे ओओप चैनल पर आगर आप वीडर पर आये तो एक IL करना करनाए उसी किसान साथ जो मेरे नहीं मानू आभी तरक इस एड़ चाल्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और नोड़ी के संब्ले को आल में क्लिक करिए पहला बात किया जाए दोने स्मार्टफून की बिल्ड को डिजाइन के बारे में गर से आप देखा जाए तो Poco X3 Pro का जो डीजाइन है वो काफी बढ़िया होने वाला है क्योंकि गास है जो स्मार्टफून आता है पॉलिकर्बोनेट बाड़ी के साथ स्मार्टफून की पीछे की तरफ ग्लॉसी लूग भी देखने को मिल जाएगा स्मार्टफून की पीछे की तरफ देखा जाए तो स्मार्टफून आता है दोस्तों पॉलिकर्बोनेट बाड़ी के साथ स्मार्टफून के पीछे की तरह आपको ग्लॉसी लूग भी देखने को मिल चाहेगा क्वाट कैमेरा से अब भी रहने वाला है पीछे की तरह और इसका जो फिंगर्फिन सेंसर होने व जाए तो गिल्कुल बाजी मारता है रेड्मी नोटेन प्रो क्योंकि गाइस स्मार्टफून आता है 6.67 फूलिस्टी प्लास एक अमोलेड दिस्प्ले के साथ उसी के साथ यहां पर रहने वाला है 120 हर्स का रिफ्रेस्ट और यहां पर रहने वाला है को निंग गोरिल लगला प्रोटेक्शन और पर पोको एक्सक्री प्रोटाइब 6.67 फूलिस्टी प्लास एक IPS LCD पैनल के साथ स्मार्टफून आने वाला है उसे के साथ यहां पर रहने वाला है 120 हर्स का रिफ्रेस्ट और कॉर्णिंग गोरिल लगला 6 का प्रोटेक्शन का प्रोटेक्शन का पर रेड प्रोटेक्शन की तरफ देखा जाए तो बिल्कुल बाची मारता है पोको एकस्त्री प्रो क्योंकि गाइस आज जो स्मार्टफून आता है कॉलकम की तरफ से 860 चीपसेट के साथ जो की गॉक्टा को चिपसेट और जो चीपसेट दोस्तों सेवें नाइनोमीटर में के साथ अगर अब एडिटिंग बगरा करते हो तो आपके लिए स्मार्टफोन जो होने वाला है काफी बढ़िया और अब रेड़ मी नोटेन प्रो आता है क्वालकम की तरफ से 732 जी चीपसेट के साथ जो की गॉक्टा को चीपसेट है यहां पर भी काफी अच्छा कासा देखने को मिलेगा पोको X3 प्रो के अंदर इसके बाद बात किया जाए दोनुस्पार्टफोन की कैमेरे के बारे में हैं आपर कैमेरे के तरफ देखा जाए तो बिल्कुल बाजी मारता है रेड्मी नौट 10 प्रो क्योंकि गयासे जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ क देखने को मिलेगा ब्रो ये और पर वह कुञा कांधा के साथ मनि चुंटीबर क्याओं कहीं और आपarson नोट 10 प्रो आता है दो सिक्स्टीन मेगापिक्सल सेलफी कैमरे के साथ इसके बात बात कहा जाए दोनों स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में बैटरी के बारे में दोस्तों यहां पर बिलिकुल भाजी मारता है Poco X3 Pro क्योंकि गाइस जो स्मार्टफोन आता है और अपर रेड्मी नोट 10 प्रो आता है थाटी फ्री अमेज बैटरी के साथ इसके बात कहा जाए दोनों स्पार्पुन की स्टोरेश के बारे में पोको X3 Pro आता है दो वह देन्स टोरेश के साथ उसे के साथ दोनों स्मार्टफोन आता है इंबॉक्स एंडुड इलेवेंट के साथ और दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने के मिल जाएगा 3.5 अधियो जैक इसके बात कहा जाए दोनों स्मार्टफोन की स्टोरेश के बारे में सबसे बात है को स्मार्टफोन आपको पर्चिस आपको पर्चिस कर ना चाहिए दुनों स्मार्टफोन की 6GB 1208G वाला फिरेंट के सबसे देखा जाए तो यहां पर गास मुझे जो बेटर लगा वही गास रेड्मी नोटेन प्रो रेड्मी नोटेन प्रो जासतो एक देखा जाए तो 17,000 रुपिस के अंदर आता है 6GB 1208G वाला फिरेंट के साथ और All Average Package चेस प्रूज़ा है जैसे दोस्ते के पर प्रोसेसर काफ़ी पाउरफून मिलने वाला है उसे के साद दुस्ति के हैं पर AMOLED इस्परी मिलने वाला है 5000 20 आइमेंस के बैटरी मिलने वाला है और काफ़ी अच्छा का सा Criminal प्रोपिस देखने को मिल जाएगा तो आपके लिए काफी बड़िया स्मार्टफोन होने वाला है ये दोनों स्मार्टफोन से Poco X3 Pro तो आपको क्या लग रहा है आपके लिए कॉंसा स्मार्टफोन बेस्ट होने वाला है आप मुझे कॉमेंट में बता सकते हूँ क्योंकि दुस्तों सब कर आय तो अलगः लग होता है उमिद करता हूँ मैंने आपका इपका साहर डाइआट कि लियर करा अगर आपको वीDR पसंद आए तो एक लाइक करना उससे के साहले सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और रोड़ी बीकर संबेल को आल में क्लिक करें तो अजके लिए तरह हैं अगले एक फ्रेस वीडियो में तब तक के लिए बाई फ्रेंस टेक क्यार फ्रेंस